Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टाइप्स ऑफ ह्यूमन कैपिटल, मानव पूंजी के प्रकार। तो दोनों ही लैंग्वेज में डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियो हमने डिस्कस करा ह्यूमन कैपिटल, मानव पूंजी। तो अगर एग्जाम में आपसे खाली ह्यूमन कैपिटल पूछा जाता है तो आप इसको वहाँ ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ट्वेल्व मार्क्स में आपका क्वेश्चन आता है। ह्यूमन कैपिटल की हमने थ्योरी ये पढ़ी थी, ठीक है, उसमें साथ में आप टाइप्स ऑफ ह्यूमन कैपिटल भी ऐड कर सकते हैं। तो पहला आता है टेक्निकल स्किल। तो टेक्निकल स्किल में क्या होता है, किसी ह्यूमन कैपिटल में इंक्लूड है कोई भी स्पेसिफिक एबिलिटी या नॉलेज जो रिलेट करती है एक पार्टिकुलर जॉब या इंडस्ट्री से। लाइक सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो है, यहाँ पर टेक्निकल जो स्किल होंगे एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर के, वो क्या इंक्लूड होंगे उसमें, भाई उसके जो स्पेसिफिक एबिलिटी है उसके अंदर programming language, software development tools, database and management. फिर आता है सॉफ्ट सॉफ्ट स्किल। तो ये इंटरपर्सनल एबिलिटी होती है एक इंडिविजुअल की, जिससे वो कम्युनिकेट कर सके इफेक्टिवली और वर्क कर सके कोलैब करके, ठीक है। जैसे सॉफ्ट स्किल में इंक्लूड होता है भाई उसके अंदर लीडरशिप होनी चाहिए कि लोग उसे फॉलो करें, कि वो उसकी बातें ऐसी हो, उसको काम कराने का तरीका आता हो, ठीक है। कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन जब तक अच्छा नहीं होगा तो हम काम तो कर ही नहीं सकते। प्रॉब्लम सॉल्विंग हो, कोई भी ऐसा मैटर आ जाए जिसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो वो ईजिली सॉल्व कर सके और टीम वर्क कराना आता हो उसे। फिर आता है इंटेलेक्चुअल कैपिटल। तो इसमें इंक्लूड होता है नॉलेज, एक्सपर्टाइज और जो एक्सपीरियंस होता है इंडिविजुअल का, जो वो कहाँ से लाता है, जो कहाँ तक, जो कहाँ लेके जाता है वो एक जॉब या इंडस्ट्री में। तो ये एनकम्पास होता है दोनों ही फॉर्मल और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से। फिर इंस्टीट्यूशनल नॉलेज आती है। ये एक ह्यूमन, इस ये उस टाइप की ह्यूमन कैपिटल है जो रेफर करती है एक स्पेसिफिक नॉलेज की इंडिविजुअल की, जो किस किसमें किसमें है, एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में, जिसमें इंक्लूड होता है कल्चर, हिस्ट्री, पॉलिसी और प्रोसीजर। तो ये नॉलेज जो है गेन होती है किसके थ्रू, कि आप किसी जगह एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करें काफ़ी सालों से, तो आपको वहाँ की सब चीज़ की नॉलेज हो जाती है, किस तरीके से वहाँ काम होता है, क्या पॉलिसीज़ फॉलो की जाती है, क्या हिस्ट्री थी उस ऑर्गेनाइजेशन की, क्या क्या प्रोसीजर वहाँ फॉलो किए जाते हैं। फिर आज लास्ट है हमारा ऑर्गेनाइजेशनल कैपिटल। तो ये वो टाइप का ह्यूमन कैपिटल है जिसमें इंक्लूड होता है सिस्टम, प्रोसेस, स्ट्रक्चर, जो एक जो अनेबल करता है एक ऑर्गेनाइजेशन को ताकि वो फंक्शन कर सके इफेक्टिवली। एग्जाम्पल है कि ऑर्गेनाइजेशन कैपिटल में क्या इंक्लूड है, कंपनी की technology, infrastructure, management system, communication, जो भी प्रोटोकॉल्स हैं। तो अगर ये काम सही से करेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन जो है फंक्शन कर पाएगा इफेक्टिवली। तो ये थे हमारे types of human capital. Next video में हम लोग डिस्कस करेंगे ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share and subscribe my channel. Thank you.